अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Gulf Information YouTube channel पे। साथियों, आज के वीडियो में कतर से सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है वो भाई का सवाल है। भाई का सवाल का जवाब दूंगा वीज़ा के बारे में, क्योंकि भाई ने वीज़ा के बारे में मुझे कमेंट किया है और बहुत सारे भाई लोग मुझसे बार बार कमेंट करके इसके बारे में पूछ रहे थे शटडाउन वीज़ा के बारे में। तो वीडियो के सुन पे दोस्तों आप जैसा कि आप देख सकते हो भाई ने कमेंट किया, भाई का नाम है हेमंत जादव। भाई भाई लिखते हैं अभी वीज़ा निकल रहा है, शटडाउन वालों को क्यूवीसी मेडिकल नहीं करवाना है, direct visa ready, multi entry visa. तो भाई मैंने आपको बताया था कि शटडाउन वालों के लिए अगस्त के महीने में एक नया रूल लाया गया था कि उनको भी क्यूवीसी मेडिकल करवाना पड़ रहा था, जिसको लेकर दोस्तों बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया था। पर यह नियम को ज़्यादा दिन नहीं चला, कुछ दिनों के अंदर इस नियम को पूरी तरह से फिर से हटा दिया गया और फिर से शटडाउन प्रोजेक्ट वाले को क्यूवीसी मेडिकल करवाए बिना ही कतर जा पाएंगे, ये मैंने ये भी आपको बता दिया था। तो भाई यदि अभी कतर आप जाना चाहते हो तो शटडाउन प्रोजेक्ट का कुछ कुछ वीज़ा जो है वो निकल रहा है, ऐसा बात नहीं कि नहीं निकल रहा है, शटडाउन वीज़ा बहुत सारा भी निकल रहा है। तो यदि आप अभी शटडाउन प्रोजेक्ट पे काम करने के लिए जाना चाहते हो तो अभी आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। पर अभी यदि आप वर्क वीज़ा या फिर रेगुलर वीज़ा पे जाना चाहते हो, जैसे कि लॉन्ग टर्म वीज़ा, तो वो निकलने में काफ़ी ज़्यादा भी दिक्कतें हो रही है, जैसे कि दो साल तीन साल वाला वीज़ा जो है उसमें दिक्कतें हो रही हैं। पर शटडाउन प्रोजेक्ट जैसे कि तीन महीना छः महीना ज़्यादा से ज़्यादा नौ महीना, तो ये सब वीज़ा भी निकल रहा है। पर दोस्तों ये सब वीज़ा निकालने काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ रहा है, तो इन सभी बातों को भी आपको ध्यान देना है। यदि आपके बजट में हो तभी आप वीज़ा के लिए अप्लाई कीजिएगा, वरना नहीं कीजिएगा, क्योंकि विजेक्ट वीज़ा विजेक्ट वीज़ा को रिजेक्ट होने का भी चांस काफ़ी ज़्यादा अभी रहता है। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों वो आ रही है मैरिज को लेकर, डाइवोर्स को लेकर कतर में। तो भाइयों एक डाटा दिया जाता है हर साल कतर में कि कितने लोगों ने इस साल शादी किया है और कितने लोगों ने इस साल जो है वो तलाक लिया है। तो दोस्तों छः महीना से छः महीना से ज़्यादा गुजर चुका है, तो कतर में अभी क्या हालात मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों बता दूं आपको कि आप यहाँ मैं आपको बता दे रहा हूँ, मैरिज यानी पीला कलर का जो आपको दिखाई दे रहा है जो लकीर, ये इतने लोगों ने वहाँ पे मैरिज किया है जनवरी में, फरवरी में, मार्च में, अप्रैल में, मई में, जून में। यानी जनवरी में तीन सौ तिरानवे लोगों ने, चार सौ उनचालीस लोगों ने, तीन सौ बाईस, तीन सौ अट्ठाईस, चार सौ छः, तीन सौ उनचालीस और तीन सौ अड़तालीस लोगों ने। वहीं पे डिवोर्स के बारे में बात करूँ तो जनवरी के महीने में एक सौ इकतालीस लोगों ने डिवोर्स लिया, फरवरी में एक सौ सत्तावन लोगों ने डिवोर्स लिया, मार्च के महीने में एक सौ उनचालीस लोगों ने डिवोर्स लिया, अप्रैल के महीने में एक सौ बीस लोगों ने, मई के महीने में एक सौ छियासी लोगों ने और जून के महीने में एक सौ छब्बीस लोगों ने और जुलाई के महीने में दो सौ दो सौ चवालीस लोगों ने डिवोर्स लिया है। तो दोस्तों ये जो आंकड़ा है, ये पूरा डाटा दोस्तों जो है मैं ये कतर के तरफ से दिया गया, सिर्फ छः महीने का ये डाटा है। अगली जो खबर दोस्तों आ रही साथियों कतर से नहीं है, पर बड़ी खबर मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों रोमानिया कंट्री के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, रोमानिया गल्फ, रोमानिया एक, एक यूरोप कंट्री है, वहाँ पे बहुत ही तेज़ वहाँ पे बारिश आई है। बारिश होने की वजह से अब तक वहाँ पे पाँच लोगों की मारे जाने की खबर आ रही है ईस्टर्न रोमानिया से, और काफ़ी हज़ारों लाखों लोग वहाँ पे इससे प्रभावित भी हुए हैं। तो ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक।